केंद्र सरकार ने दाल दलहन क्षेत्र से जुड़े सभी पक्षों को आगाह किया है कि घरेलू बाजार में कीमतों को कंट्रोल करने के लिए सख्त कदम उठाए जा सकते हैं और आयातित तुअर के लिए मूल्य सीमा निर्धारित की जा सकती है। सरकार तुअर की सप्लाई पर म्यांमार और मोज़म्बिक के वर्चस्व से काफ़ी चिंतित है और आयात की वैकल्पिक अवस्था पर ध्यान दे रही है। दरअसल उद्योग और व्यापार क्षेत्र के प्रतिनिधियों के साथ आयोजित बैठक में उपभोक्ता मामले सचिव ने उद्योग को सख्त कदम उठाने के प्रति आगाह करते हुए कहा था कि सामान्य लाभ के साथ नियमित कारोबार होना चाहिए, इस पर सरकार को कोई आपत्ति नहीं है, लेकिन यदि माल का स्टॉक रोककर बाजार भाव में कृत्रिम तेजी लाने का मनमाना प्रयास किया गया तो इसे बर्दाश्त करना कठिन होगा। तुअर के दाम में जिस तरह तेज मजबूती देखने को मिल रही है, उसको लेकर सरकार काफी अपसेट है। म्यांमार और मोज़म्बिक जैसे निर्यातक देश भारत की मजबूरी का नाजायज फायदा उठाने की कोशिश कर रहे हैं। वहां से तुअर की कम सप्लाई हो रही है। माना जा रहा है कि साबुत और अनप्रोसेस्ड तुअर का भाव आने वाले दिनों में बढ़ सकता है। अभी फिलहाल साबुत और अनप्रोसेस्ड तुअर का भाव दिसंबर 2023 में गिरकर पिचासी से नब्बे रुपये प्रति किलो पर आ गया था, जो 2022 के उच्च स्तर 120 रुपये प्रति किलो से काफ़ी कम था, क्योंकि उस समय पुराना स्टॉक लगभग खत्म हो गया था और नई फसल की आवक शुरू नहीं हुई थी। अब जनवरी 2024 से तुअर का दाम एक बार फिर से बढ़ना शुरू हो गया है और अब यह 103 से 105 रुपये प्रति किलो पर पहुंच गया है। जानकारों का कहना है कि उच्चतम आयात मूल्य का निर्धारण होने पर अनेक चुनौतियां उत्पन्न होगी और तुअर का आयात प्रभावित हो सकता है। वहीं अफ्रीका से 1000 डॉलर प्रति टन की दर से खरीदे गए तुअर को लादकर जहाज भारत के लिए प्रस्थान कर चुके हैं। यदि उस समय 1000 डॉलर प्रति टन से कम का एमईपी लागू हुआ तो भारी नुकसान हो सकता है। Bureau report, market times TV.